सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेलीकॉम इंडस्ट्री के पांच ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट के बारे में जिनके बारे में आज तक आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। दोस्तों क्या आप जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर जब पहली बार टेलीफोन पे कॉल हुई थी तो पहली बार कौन सा number डायल किया गया था जिनसे कि बड़ी आसानी से उनकी पहली बार कॉल पे बात हो पाई थी। दोस्तों क्या आप जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर उन्नीस सौ सत्तर से पहले मोबाइल नंबर जो टेलीफोन नंबर हुआ करते थे वो कैसे हुआ करते थे? क्या आप ये जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर एरिया कोड कब और कैसे आया था? क्या आप ये जानते हो कि पूरी दुनिया का सबसे महंगा vip number कितने का था फिर कौन सा था? आज हम इस वीडियो में इन्हीं के बारे में हम जानने वाले और बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताने वाला हूँ जिनके बारे में आज पहले से आप नहीं जानते होंगे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप इस वीडियो के अंत तक जरूर देखते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कृष्ण, technical kkc यूट्यूब चैनल का स्वागत है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ रेड कलर के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों अगर हम बात करें टेलीकॉम इंडस्ट्री के सबसे पहले इंटरेस्टिंग फैक्ट ये दोस्तों ज़्यादातर लोग जानते हैं कि दस मार्च अठारह सौ छिहत्तर को सबसे पहली बार टेलीफोन पे कॉल की गई थी जो कि Alexender Garaham bell ने की थी। पर क्या आप एक चीज़ जानते हो कि सबसे पहली बार टेलीफोन का आविष्कार कैसे हुआ था? पहली बार टेलीफोन का आविष्कार होने के बाद ही तो कॉल हुई थी। पर आपको बता दूं दोस्तों, दुनिया के अंदर जितने भी बड़े बड़े आविष्कार हुए वो किसी न किसी गलती की वजह से हुए हैं, कोई ना कोई मिस्टेक हुई होगी और मिस्टेक को नोटिस किया था जिस वजह से टेलीफोन का भी आविष्कार हुआ था। दोस्तों आपको बता दूं कि Alexender Garaham bell टेलीग्राफी पे कुछ प्रयोग करे थे। प्रयोग करते हुए उन्होंने उनसे कुछ गलती हुई, उन्होंने नोटिस किया कि वायर के थ्रू भी बड़ी आसानी से आवाज़ को भेजा जा सकता है और उसी केस में उन्होंने दो टेलीफोन बनाए जो कि अलग अलग दो इमारतों पे थे और दोनों इमारतों पे वायरलाइन कनेक्शन था। मैं आपको बता दूं कि उस टाइम पे कोई number डायल उनको नहीं करना पड़ा था क्योंकि पूरी दुनिया के अंदर दो ही फ़ोन थे और बड़ी आसानी से उन्होंने उनसे बात की जो कि थॉम वाटसन थे और उन्होंने उनको कहा कि come here I want to see you. तो बड़ी आसानी से आपको पता लग गया कि पहली बार कॉल की गई थी उस पर क्या number डायल किया गया था क्योंकि पहली बार कोई number ही डायल नहीं करना पड़ा था। दोस्तों अगर हम बात करें दूसरे इंटरेस्टिंग फैक्ट की, दोस्तों क्या आप जानते हो कि आज से सत्तर साल पहले मतलब कि उन्नीस सौ पचास तक हमारे जो भी टेलीफोन के नंबर हुआ करते थे वो alphanumeric number हुआ करते थे। मतलब कि स्टार्टिंग के तो पाँच नंबर हुआ करते थे, बाद के दो अल्फ़ाबेट हुआ करते थे। दोस्तों अगर हम बात करें इसका रीज़न की, तो दोस्तों ये रीज़न था, पहली बात तो कस्टमर बेस ज़्यादा था क्योंकि आपको पता है कि एक दो तीन एक दो तीन जो हमारे नंबर होते थे उनके कंपेरिजन में एक्स वाई जो भी बेसिकली अल्फ़ाबेट है इनके डिजिट ज़्यादा होते हैं। दूसरा एक रीज़न आपको बता दूं कि इससे ज़्यादा लंबा number नहीं किया जा सकता था। इसका रीज़न ये था कि लोग इससे ज़्यादा लंबा number याद नहीं कर सकते थे। तो दोस्तों उन्नीस सौ पचास तक इसी number को यूज ऐसे ही number को यूज करके कॉल की जाती थी, जो कि एग्जांपल के थ्रू आपको बता दूं पाँच चार तीन दो एक एक्स वाई, ये एक एग्जांपल के थ्रू आपको number बताया है। ऐसे ही कुछ उन्नीस सौ पचास तक के टेलीफोन नंबर हुआ करते थे। दोस्तों अगर हम बात करें तीसरे इंटरेस्टिंग फैक्ट की, दोस्तों क्या आप जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर एरिया कोड कब आया था? दोस्तों उन्नीस सौ पचास तक तो जो टेलीफोन नंबर थे वो उसकी एक लिमिट थी कि इतने ही कस्टमर तक वो सर्विस दे सकता है या फिर उससे ज़्यादा न ज़्यादा लंबी सीरीज करनी पड़ती। पर जो एरिया कोड आया उससे कस्टमर बेस बढ़ता जा रहा था, इसकी वजह से एरिया कोड आया जो कि नाइनटीन फिफ्टी वन को आया था। आज के दिन जो भी आप std code लगाते हो फिर किसी दूसरे स्टेट में आप कॉल करते हो या फिर std code लगा के कॉल करते हो तो आप बड़ी आसानी से जान सकते हो कि std code या फिर एरिया कोड जो भी आया था वो नाइनटीन फिफ्टी वन को आया था।
दोस्तों अगर हम बात करें फोर्थ नंबर के इंटरेस्टिंग फैक्ट की, दोस्तों क्या आप जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर emergency number कब आया था? दोस्तों आज के दिन अगर किसी को emergency हो जाती है तो बड़ी आसानी से कॉल कर देता है, emergency में पुलिस या फिर एम्बुलेंस या फिर पी सी आर कुछ भी आ जाती है। पर क्या आप जानते हो कि पहले के टाइम पे emergency number हुआ नहीं करते थे, सिर्फ एक ही number हुआ करता था पूरी दुनिया के अंदर, जो कि जीरो था उन्नीस सौ पैंतीस से पहले का। पर उन्नीस सौ पैंतीस में इस चीज़ को नोटिस किया गया और उन्नीस सौ सैंतीस में एक ऐसी घटना हुई जिससे कि emergency number से कुछ फ़ायदा हुआ, जो आगे चलकर सभी कंट्रियों में सभी अलग अलग एरिया का एक कोड दे दिया गया। दोस्तों अगर हम बात करें उन्नीस सौ सैंतीस में आठ जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस में एक पड़ोसी के पीछे कुछ डाकू पड़े हुए थे और पड़ोसी ने जैसे ही ट्रिपल नाइन को, जो कि बता दिया आपको उन्नीस सौ पैंतीस के बाद में एक emergency number आया था जो कि ट्रिपल नाइन था, तो उस number को डायल करने के बाद बड़ी आसानी से उनके पास पुलिस आ गई और उन डाकुओं को पकड़ लिया गया। तो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि emergency number से उन्नीस सौ सैंतीस में पहली बार कुछ फ़ायदा हुआ था और उन्नीस सौ अस्सी के बाद में पूरी दुनिया के अंदर emergency number आ गए थे। जैसे कि आज के दिन अगर हम बात करें चाइना की, तो चाइना के अंदर है emergency number एक सौ बीस, फ्रांस का है एक सौ बारह, ब्राज़ील का है नौ सौ ग्यारह, मैक्सिको का है जीरो पैंसठ, इंडिया का एक सौ दो है, यू के का एक सौ बारह है। दोस्तों अगर हम बात करें पांचवें इंटरेस्टिंग फैक्ट की, दोस्तों क्या आप जानते हो कि पूरी दुनिया के अंदर सबसे महंगा V I P most expensive number कौन सा है? दोस्तों आपको बता दूं कि eight double six triple six double six double six ये एक मोस्ट एक्सपेंसिव number है, मतलब कि सबसे महंगा vip number है। अगर मैं इसकी कीमत की बात करूँ तो ये बिका था two point seven million dollar में, मतलब कि अगर आज के इंडियन प्राइस के हिसाब से अगर हम बात बात करें तो अठारह करोड़ तिरसठ लाख रुपए का ये मोबाइल number था। दोस्तों अगर हम बात करें दूसरा number की, जो दूसरा सबसे महंगा number बिका था वो था दो लाख अस्सी हज़ार डॉलर का, जो कि number था triple eight double eight double eight का। अगर इंडिया में इसके प्राइस को कन्वर्ट करके बताऊं तो एक एक करोड़ तिरानवे लाख बीस हज़ार रुपये के आसपास का number था, जो कि न्यूयॉर्क में बिका था और लिमोनिस नाम की एक कंपनी थी जिसने कि ये बेचा था। तो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जो मैंने आपको बता दी, वीडियो अच्छी लाइक कर दीजिए, मेरे दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर मेरे चैनल में तो प्लीज़ रेड कलर के बटन से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में घंटे के आइकन को जरूर दबा लें ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मेरा ख्याल रखिए, बाय, टेक केयर, जय हिंद।